पिछले कुछ हफ्तों से हम लोग देख रहे हैं कि दिल्ली के अंदर नगर निगम की तरफ से भारतिय जनता पार्टी शासित नगर निगम की तरफ से दिल्ली में कई जगे बुल्डोजर चलाए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि अगले कई महीनों तक बुल्डोजर चलाए जाएंगे, उन्हें वो कह रहे हैं कि हम दिल्ली से सारा अतिक्रमन हटाने जा रहे हैं, जितना भी एंक्रोच्मेंट है, illegal constructions हैं, वो सारी हटाई जाएंगे, हम खुद भी अतिक्रमन के खिलाफ हैं, हम नहीं चाहते कि एंक्रोच्मेंट होनी चाहिएं, हम नहीं चाहते कि illegal buildings बननी चाहिएं, दो चीजें इसमें important हैं, एक यह कि पिछले 75 साल में दिल्ली जिस तरह से बनाया हैं, दिल्ली planned तरीके से नहीं बना, दिल्ली का विस्तार हुआ, दिल्ली जिस तरह से बनी, 80% से ज्यादा दिल्ली illegal या encroached कही जा सकती है, 80% से ज्यादा दिल्ली जो है वो अतिकरमन के दाएरे में आएगी, तो प्रश्न उठता है कि क्या 80% दिल्ली को तोड़ा जाएगा, दूसरी बात ये उठती है कि जिस तरीके से अतिकरमन को हटाया जा रहा है, ना कोई कागज हैं, ना किसी को मौका दिया जा रहा है, बुल्डोजर बस लेके किसी भी कॉलोनी में पहुंच जाते हैं और किसी का भी घर तोड़ने लग जाते हैं, किसी की भी दुकान तोड़ने लग जाते हैं, वो आदमी कागज लेके खड़ा है सडक के उपर चिला रहा है दया की भीक मांग रहा है कि मेरे कागज तो देख लो मेरे पास हैं कागज मेरे पास हैं मेरा जो यह है यह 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 इलीगल नहीं है यह इनक्रोश नहीं है मैं कई कई 40-40 साल से यहां पर रह रहा हूं मेरे पास का प्लानिंग है कि दिल्ली की सारी कच्छी कोलोनियों को तोड़ा जाएगा दिल्ली की कच्छी कोलोनियों में लगबग 50 लाख लोग रहते हैं इनकी प्लानिंग है कि दिल्ली की सारी जुग्यों को तोड़ा जाएगा दिल्ली की जुग्यों में लगबग 10 लाख लोग रहते ह इसके अलावा तीन लाख प्रॉपर्टीज की ऐसी इन लोगों ने लिस्ट बना रखी है जहां पे इनका कहना है किसी ने नक्षे के इतर जिन लोगों ने किसी ने बालकनी थोड़ी बना ली किसी ने एक कमरा अलग बना लिया किसी ने इस किसम के सारे पार्टली उन लोगों को मालिकाना हक दिलाया जाएगा चुनाव के पहले इन्होंने कहा था जहां जुगी वही मकान बनाके दिये जाएंगे कि और अब चुनाब के बाद इन को सब को तोड़ने के लिए आ गए तो भें तो सही नहीं मैं समझता हूँ जिस तरह से दिलली का हम भी मैं फिर से दहराना चाहता हूनि ये तो हम भी जा तिकर्मन存 में कि उनकी उनकी रोजमर्रा की जिंदीगी खराब कर दो के उन यह तो कोई बरदाश्ट नहीं करने वाला 15 साल से नगर निगम में बीजेपी का राज था दिल्ली नगर निगम में 15 साल में इन्हों ने क्या किया 15 साल में इन्हों और इल्लीगल एंक्रोच्मेंट्स कराए और इल्लीगल बिल्डिंग्स बनवाई उसके खुब पैसे आरोप लगता है कि खुब पैसे लिए गए पैसे ले लेके कराए गए अब जब इनका कारेकाल पूरा हो गया है 18 तारिक को इनका कारेकाल पूरा होने जा रहा है अज 16 तारिक हो गई है दो दिन बचे हैं 18 तारिक को इनका कारेकाल पूरा हो गया क्या इनकी नैतिक इनके पास पावर है आपने कानून पास करके अब एक आफिसर लगा देंगे और वो लेकिन आपकी क्या नैतिक constitutional legal power है कि आप इतना बड़ा निरने ले सकें आप चुनाव कराईए चुनाव कराने के बाद जो नई mcd बनेगी उसको निरने लेने दीजिए चुनाव के बाद पूरी दिल्ली जानती है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी नगर निगम के अंदर हम दिल्ली के साफ सूथरा बनाया जाएगा कैश्य को के रेगूलराइज करेंगे हम्ने लोगों को मालिकाना रही हक दिलाएएगे कच्छी कोलॉन rubbish के लोगों वहां पे अल्रीर हम लोगों ने सडक बिझली पानी की विवस्था कर दिया साफ सफाई उनको अच्छी का लोनी के रूप में विक्षित किया जाएगा जुग्गी वालों के लिए मकान बना रहे हैं हम लोग, टाइम लग रहा है, जुग्गी वालों के लिए मकान बना रहे हैं, जुग्यों से भी मुक्ति दिलाएंगे दिली को, उनके लिए मकान बनाएंगे, उनको इज़त की जिन्दिगी देंगे, जिन लोगों ने थोड़े पर, कब्जक रखा, उससे लोगों को बादा पॉंचती है, ऐसे लोगों को मौका दे के उनको हटाने के लिए कहा जाएगा, लोग हटाते हैं, कई बार हमने ऐसे प्रयास किये, लोगों को बुलाया, उनको कहा भी है, फीक नहीं है, इसको लोग फटा लेते हैं, अपने खोड़े लेते हैं आप लोगों पर bulldozer क्यूं चला रहे हो हम दिली को ठीक करेंगे हम दिली को ठीक करके दिखाएगे पशिक्ष्ष्द में बैटर काम किया बिजली ठीक करी पानी ठीक कर रहे हैं ऐसे हम इसको illegal और अतिकरमन को भी इसको ठीक करेंगे लेकिन इस तरह से bulldozer चला के लोगों के घरों को और लोगों की दुकानों को उजाड़ना ये सही नहीं है हम इसका सक्त विरोध करते हैं अभी मैंने विधायकों की meeting ली और मैंने उनको यही कहा है कि जेल भी जाना पड़े डरना मत लेकिन आपको जनता के साथ खड़ाओना इस तरह से bulldozer चलाना सही नहीं है दादागेरी गुंडागर्दी करना सही नहीं है अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करना सही नहीं है